हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में रजिस्ट्री का बैकअप कैसे लेते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप कर देना है रेज एडिट। इस तरह से टाइप कीजिएगा तो टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से रजिस्ट्री एडिटर ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन कंप्यूटर दिखेगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सपोर्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आप जहां पे भी इस बैकअप को लेके सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्सपोर्ट रेंज आपको ऑल सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट बाय आपको सेलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए यदि आप आज के डेट में इसको सेव करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आज का डेट डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इसका बैकअप बन जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका बैकअप बन चुका है। ऐसे ही आपके केस में इसका बैकअप बन जाएगा। ऐसे ही जब कभी भी आपको इसको रिस्टोर करना होगा तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंपोर्ट पे क्लिक करना है। इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, उस फाइल को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये रिस्टोर हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको बैकअप लेके इस तरह से आप इसको रिस्टोर भी कर सकते हैं। उसके बाद इस विंडो को आप यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.